नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Rkgardening YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं अपराजिता की बेल के ऊपर। गर्मियों के मौसम में अपराजिता की बेल से हम ज़्यादा फूल किस तरह से प्राप्त कर सकते हैं। सामने जो कि ये अपराजिता की बेल आप देख पा रहे हैं, इस पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल आपको नज़र आ रहे होंगे। गर्मियों के मौसम में हम इसी तरह से अपने पौधे से ज़्यादा फूल प्राप्त कर पाएंगे। बस हम इस पौधे की थोड़ी अच्छी तरह से केयर कर दें तो हमारी अपराजिता की बेल है जो कि फूलों से भरी रहेगी। तो हमें किन किन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपने पौधे की केयर करनी चाहिए, उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, यदि दोस्तों आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे पुनः निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अपराजिता की बेल को कटिंग से ग्रो करना बहुत ही आसान तरीका है। जब हम इसे कटिंग से लगाते हैं तो ये पौधा चार से पाँच दिन में अच्छी तरीके से ये ग्रो हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों हम इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह के इस पर फूल आते हैं, तो फूल आपको देख ही पा रहे हैं, बहुत ही अच्छे इस पर फूल आए हुए हैं। गर्मियों के मौसम में दोस्तों हम फूल तो बहुत ही ज़्यादा पाना चाहते हैं पौधे से, पर लेकिन हम उतने फूल पा नहीं पाते क्योंकि हम पौधे पे पूरी अच्छी तरीके से केयर करते हैं, फिर भी हमारा पौधा अच्छी तरह से हमें फूल नहीं दे पाता है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा आप देखिएगा ताकि आपको सही जानकारी मिल पाए। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक ही बेल पर काफ़ी ढेरों फूल नज़र आ रहे होंगे आपको। इसी तरह से आप भी चाहते हैं लगाना तो बहुत ही आसान तरीका है इसको लगाना और पौधे से फूल प्राप्त करना। बस हमें इन छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम इस पौधे की केयर करेंगे। केयर हमें कौन सी करनी है मैं आप लोगों को बता ही देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों इस पौधे को पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है। हमें यह पौधे में पानी डालते ही रहना है, सुबह शाम पानी केवल हमें डालना है, दोपहर में हमें पानी इस पौधे में बिल्कुल भी नहीं देना है। इसके अलावा दोस्तों चाहे आपने ये गमलों में लगाई हो या आपने ज़मीन में लगाई हो तो इसे आप कहीं पर भी लगा लो, पौधे फूल तो हमें अच्छे ही देते हैं। और इसके अलावा देखिए फूलों का जो साइज़ है वो कुछ इस तरह का है और इसके फूल भी आते हैं, बहुत ही सुंदर फूल आते हैं। ये कई वैरायटियों में मिल जाती है, इसे बटरफ्लाई के नाम से भी जाना जाता है। ये इसके कई नाम हैं। तो अब इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें आप वर्मी कंपोस्ट भी यूज कर सकते हैं ताकि इसकी बेल है जो कि लंबी ग्रोथ करती रहेगी और हमें फूल ज़्यादा देती रहेगी। तो इस तरह से हमें अपने पौधे पर केयर करनी होगी। यदि दोस्तों इसके अलावा इसे भी आप नहीं करना चाहते तो इसके लिए आप ऑर्गेनिक तरीका भी यूज कर सकते हैं। ऑर्गेनिक तरीका यूज करेंगे तो और बेहतर है, हमारा पौधा हमेशा फूलों से भरा रहेगा। वैसे तो यह पौधा गर्मियों के मौसम में ही ज़्यादा फूल देता है, जो कि यहाँ पर देख ही पा रहे हैं। थोड़ी धूप भी निकल रही है, कहीं छाया भी हो जाती है, तो पूरी बेल पर आपको फूल ही फूल नज़र आएंगे। तो एक बार इस अपराजिता की बेल को आप घर पर लगाना चाहते हैं या अपने गार्डन में, तो अवश्य इसे लगाइएगा। इसके बहुत ही फूल सुंदर हैं, तो ये बहुत ही अच्छी लगती है बेल। तो मैंने सोचा आपके साथ इसकी कुछ टिप्स शेयर करूं। अब दोस्तों इसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूं, जब भी हम ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र इसमें यूज करेंगे तो हमारी अपराजिता की बेल काफ़ी लंबी बढ़ेगी और हमें समय पर फूल भी देती रहेगी। अब इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, चाहे तो आपने ये गमलों में लगाई हो तो आप किसी लकड़ी की सहायता से आप इसे ऊपर की तरफ चढ़ा भी सकते हैं। और यदि आपने अपनी दीवार के सहारे लगाई हो तो आप इसे दीवार पर भी चढ़ा लेते हैं, तो ये बहुत ही सुंदर दिखने लगेगी आपकी दीवार। तो इस तरह से दोस्तों हमें इस पौधे की केयर भी हो जाएगी और हमें सुंदर सुंदर फूल भी देती रहेगी। तो दोस्तों ये थी gardening की छोटी सी एक टिप्स जो मैंने आपके साथ शेयर की। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अवश्य पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं किसी अन्यथा वीडियो के साथ। Thank you.